सुप्रभात बच्चों, आज हम नादान दोस्त पृष्ठ संख्या चौदह के तीसरे अनुच्छेद से आरंभ करेंगे। श्यामा, क्यों भैया, बच्चों को धूप न लगती होगी? केशव का ध्यान इस तकलीफ़ की तरफ़ न गया था। बोला, ज़रूर तकलीफ़ हो रही होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, ऊपर छाया भी तो कोई नहीं। आखिर यही फैसला हुआ कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। पानी की प्याली और थोड़े से चावल रख देने का प्रस्ताव भी स्वीकृत हो गया। दोनों बच्चे बड़े चाव से काम करने लगे। श्यामा माँ की आँख बचाकर मटके से चावल निकाल लाई। केशव ने पत्थर की प्याली का तेल चुपके से ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब साफ करके उसमें पानी भर, भरा। अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से आए? फिर ऊपर बगैर छड़ियों के कपड़ा ठहरेगा कैसे और छड़ियाँ खड़ी होगी कैसे? केशव बड़ी देर तक इसी उधेड़बुन में रहा। आखिरकार उसने यह मुश्किल भी हल कर दी। श्यामा से बोला, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा लाओ, अम्मा जी को मत दिखाना। श्यामा, वह तो बीच से फटी हुई है, उसमें से धूप न आए जाएगी। केशव ने झुंझलाकर कहा, तू टोकरी ला तो ला, मैं उसका सुराख बंद करने की कोई हिकमत निकालूँगा। यहाँ श्यामा एक प्रश्न कर रही है अपने भैया से कि क्यों भैया, बच्चों को धूप न लगती होगी? जहाँ पर बच्चे हैं उनको धूप न लगती होगी? केशव का ध्यान इस तकलीफ़ की तरफ अब तक नहीं गया था, उसके मन में आया ही नहीं था कि हाँ धूप भी लग सकती है। तो केशव जवाब दे रहा कि ज़रूर तकलीफ़ हो रही होगी, बेचारे प्यास के मारे तड़पते होंगे, वो तो बोल भी नहीं सकते, ऊपर कोई छाया भी तो नहीं है कि उनको प्यास ना लगे, तकलीफ़ ना हो। आखिर दोनों ने मिलकर यही फैसला किया कि घोंसले के ऊपर कपड़े की छत बना देनी चाहिए। हम दोनों मिलकर घोंसले के ऊपर कपड़े का छत बना देंगे और पानी भी रख देंगे, थोड़ा सा चावल भी रख देंगे। यह सब बात दोनों में बनी। दोनों बच्चे बड़े चाव से, बड़े मज़े से काम करने लगे। श्यामा माँ की आंखें बचाकर मटके से थोड़ा चावल निकाल कर लाती है। वही केशव ने पत्थर की प्याली कटोरी से तेल ज़मीन पर गिरा दिया। वो कटोरी था पत्थर का, उसमें तेल रखा हुआ था, उसको उस तेल को ज़मीन पर गिरा दिया और उसे खूब अच्छे से साफ करके उसमें पानी भर दिया।
अब चांदनी के लिए कपड़ा कहाँ से आए? फिर ऊपर बगैर छड़ियों के, बगैर बिना लकड़ी के कपड़ा कैसे ठहरेगा और छड़ी को कैसे खड़ा करेंगे? यह सवाल उनके मन में आ रहा था। केशव बड़ी देर तक इसी में उलझा रहा। आखिरकार उसने इसका हल भी निकाल दिया और उसने श्यामा से कहा, श्यामा तुम जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठा कर लाओ, अम्मा जी को मत बताना या दिखाना भी मत। श्यामा ने कहा कि वह टोकरी तो बीच से फटी हुई है, उसमें से धूप तो जाएगी ही ना भैया। केशव ने गुस्से में कहा कि तू बस जाकर लेकर आ उस टोकरी को, उसका जो छेद है, उसका जो सुराख है, उसको मैं बंद करने की कोई उपाय निकालता हूँ। श्यामा दौड़कर टोकरी उठा लाई। केशव ने उसके सुराख में थोड़ा सा कागज़ ठूस दिया और टोकरी को एक टहनी से टिकाकर बोला, देख ऐसे ही घोंसले पर उसकी आड़ कर दूंगा, तब कैसे धूप जाएगी। श्यामा ने दिल में सोचा, भैया कितने चालाक है। श्यामा दौड़कर गई और टोकरी उठाकर लाई। केशव ने उसका जो छेद है उसमें थोड़ा सा का, कागज़ भर दिया, कागज़ ठूस दिया और टोकरी को एक टहनी से, एक लकड़ी से टिका कर बोला, देखो इस तरह से घोंसले पर रख दूंगा तो धूप कैसे जाएगी। इस पर श्यामा सोचती है कि भैया कितने चालाक है। आगे बढ़ते हैं। गर्मी के दिन थे। बाबूजी दफ्तर गए हुए थे। अम्मा दोनों बच्चों को कमरे में सुलाकर खुद सो गई थी, लेकिन बच्चों की आंखों में आज नींद कहाँ। अम्मा जी को बहलाने के लिए दोनों दम रोके आँख बंद किए मौके का इंतज़ार कर रहे थे। जो ही मालूम हुआ कि अम्मा जी अच्छी तरह से सो गई है, दोनों चुपके से उठे, बहुत धीरे से दरवाजे की सिटकनी खोलकर बाहर निकल आए। अंडों की हिफाजत की तैयारियां होने लगी। केशव कमरे से एक स्टूल उठा लाया, लेकिन जब उससे काम न चला तो नहाने की चौकी लाकर स्टूल के नीचे रखी और डरते डरते स्टूल पर चढ़ा। यहाँ लिखा है कि गर्मियों के दिन थे। श्यामा और केशव के बाबूजी दफ्तर गए हुए थे, ऑफिस गए हुए थे। अम्मा दोनों बच्चों को कमरे में सुलाकर खुद सो गई, लेकिन इन बच्चों के आंखों में आज नींद नहीं है। अम्मा जी को बहलाने के लिए दोनों बच्चे ने क्या किया, दम रोककर, सांस रोककर आंखें बंद की और मौके का इंतज़ार करने लगे। जैसे ही मालूम हुआ बच्चों को कि अम्मा सो गई है, अच्छी तरह से सो गई है, तो वे दोनों चुपके से उठे, एकदम चुपके से दबे पांव उठे और धीरे से दरवाज़ा दरवाजे की सिटकनी खोली ताकि अम्मा को पता ना चले और बाहर निकल आए।
अंडों की हिफाजत की तैयारियाँ शुरू होने लगी। अंडों के बचाव कैसे करेंगे उसकी तैयारियाँ दोनों भाई बहन मिलकर शुरू कर दी। केशव कमरे से एक स्टूल उठा लाया, लेकिन जब उससे काम न चला तो नहाने की चौकी लाकर स्टूल के नीचे रख दी। केशव एक स्टूल लेकर आता है और स्टूल थोड़ा छोटा पड़ जाता है। उसको लगता है कि इससे काम नहीं बनेगी, उसका हाथ वहाँ पे नहीं पहुँच रहा था, जिसके कारण वह नहाने की चौकी भी लेकर आता है और स्टूल के नीचे रख देता है और फिर डरते डरते स्टूल पर चढ़ता है। आगे बढ़ते हैं। श्यामा दोनों हाथों से स्टूल पकड़े हुए थी। स्टूल चारों टांगों, स्टूल चारों टांगे बराबर न होने के कारण जिस तरफ़ ज़्यादा दबाव पड़ता, जरा सा हिल जाता था। उस वक्त केशव को कितनी तकलीफ़ उठानी पड़ती थी, वह यह उसी का दिल जानता था। दोनों हाथों से करनिस पकड़ लेता और श्यामा को दबी आवाज़ में डांटता, अच्छी तरह पकड़। केशव स्टूल पर चढ़ गया है और श्यामा ने स्टूल को पकड़ के रखा है, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं। स्टूल की चारों टांगे बराबर नहीं थे, उसके पैर बराबर न थे, जिसके कारण उसका भार जिस तरफ़ पड़ता जरा सा हिल जाता और हिलने के बाद उसकी अवस्था को केवल केशव ही जान सकता था। वह डर जाता था और डरने की हालत में वह करनिस को पकड़ लेता और बेहद दबी हुई आवाज़ में कहता अपनी बहन को कि अच्छी तरह से पकड़, नहीं तो मैं गिर जाऊंगा। मेरे प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में इतना ही। धन्यवाद। सबका दिन शुभ हो।